हेलो दोस्तों, स्वागत करता हूं आपके YouTube channel CGWR current GK with revision में। और बात करते हैं आज अपने एट जून के जो भी मोस्ट इम्पॉर्टेंट क्वेश्चंस है उन सभी के बारे में। सो, सबसे पहले बात करते हैं अपने फर्स्ट क्वेश्चन के बारे में। असम का नया राष्ट्रीय उद्यान जो है नेशनल पार्क, उसका नया ना, उसका नाम क्या रखा गया है? सो, इसका राइट आंसर होगा Raimona National Park जो है बेसिकली इसका नाम रखा गया है। फिर यदि अपने बात करते हैं ये जो नेशनल पार्क है असम राज्य के मुख्यमंत्री हिमंत बिश्व शर्मा जी के द्वारा इसकी घोषणा भी की गई है। फिर यदि अपने बात करते हैं बाकी के जो ऑप्शंस दिए गए हैं उनके बारे में, जैसे कि नेमरी नेशनल पार्क ये आपका असम राज्य के अंदर प्रेजेंट है, मानस नेशनल पार्क ये भी आपका असम राज्य के अंदर प्रेजेंट है। फिर आप लोग मुझे कमेंट्स के अंदर बताएंगे कि जो कूनो नेशनल पार्क है वो किस राज्य के अंदर प्रेजेंट है। और हाँ, जो भी मुझे इसका आंसर कमेंट्स में बताएगा उसका नाम विद फोटो नेक्स्ट वीडियो के अंदर अपने यहाँ पर पब्लिश भी किया जाएगा। फिर यदि अपने बात करते हैं ये जो नेशनल पार्क का भी न्यूज़ के अंदर रहा था, इसका रीज़न ये था कि भारत के अंदर कहे जाते हैं जो चीते हैं उनका जो विलुप्त था वो 1952 के अंदर जितने भी चीते थे भारत के अंदर विलुप्त हो गए। अब यहाँ पर कोई भी जो चीते हैं वो प्रेजेंट नहीं है। सो अभी प्रेजेंट टाइम के अंदर भारत सरकार के द्वारा साउथ अफ्रीका से अराउंड टेन जो चीते हैं उनको यहाँ पर लेके आया जा रहा है, जिसके अंदर फाइव तो फीमेल है और फाइव जो है मेल चीते यहाँ पर इस नेशनल पार्क के अंदर रखे जाएंगे। सो अब अपने बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन के बारे में। माउंट मेरापी किस देश के अंदर प्रेजेंट है? सो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन बी, Indonesia कंट्री के अंदर बेसिकली ये प्रेजेंट है। अब बात करते हैं ये जो ज्वालामुखी है थर्ड जून को एक ही दिन के अंदर चार बार इसके अंदर हलचल देखी गई थी और इसका जो लावा है कहा जाता है कि 1500 मीटर तक के एरिया के अंदर पर्टिकुलर ये पहुंच चुका था। सो ये वाला जो आपका एरिया दिखाया गया है माउंट मेरापी है और जो कि एक ज्वालामुखी के फॉर्म में, और ये वाला जो आपको दिखाया जा रहा है ज्वाला आपका लावा है। फिर अपने बात करते हैं जो बाकी के ऑप्शंस दिए गए हैं उनके बारे में। सो इंडिया की बात करते हैं तो इंडिया के अंदर प्रेजेंट टाइम के अंदर सिर्फ एक ही ज्वालामुखी है जो कि अभी एक्टिव है, जो कि अपना अंडमान जो आइसलैंड है वहाँ पर प्रेजेंट है और उसका नाम बारेन आइसलैंड रखा गया है, बारेन ज्वालामुखी। फिर बात करते हैं the Democratic Republic of the Congo, ये भी अभी हाल ही में चर्चा में रहा था क्योंकि यहाँ पर जो माउंट न्यारा गोगो नाम से एक ज्वालामुखी है वो भी अभी एक्टिव हुआ था। फिर बात करते हैं इटली की। सो इटली के अंदर जो भूमध्य सागर है जिसको मेडिटेरियन सी कहा जाता है, उसके अंदर इटली का जो एरिया है वहाँ पर स्ट्रोम्बली नाम का एक ज्वालामुखी वाल्कोना प्रेजेंट है जो कि हमेशा 24 घंटे ही ये इस एक्टिव रहता है। इसी वजह से इसको जो है भूमध्य सागर का प्रकाश स्तंभ भी कहा जाता है। फिर अपनी बात करते हैं Indonesia कंट्री के बारे में। सो ये वाला जो पोर्शन आपको दिखाया गया है, ये वाला हुआ कंप्लीट पोर्शन आपका जो है वो Indonesia का शो किया गया है। और Indonesia कंट्री की बात करते हैं तो ये छोटे छोटे आइसलैंड के रूप में, द्वीप के रूप में माना जाता है। और Indonesia कंट्री के अंदर प्रेजेंट टाइम के अंदर जो है टेन छोटे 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 आइसलैंड्स प्रेजेंट है और इन सबको मिलाकर ये पूरा एक कंट्री बना है जिसको Indonesia नाम दिया गया है। फिर बात करते हैं यहाँ की जो कैपिटल है वो जकार्ता के नाम से जानी जाती है और यहाँ की जो प्रेसिडेंट है जोकोविडो है, करेंसी यहाँ की इंडोनेशियन रुपया नाम से जानी जाती है। और 2022 का जो जी ट्वेंटी का सबमिशन होगा वो भी Indonesia के अंदर इसका आयोजन किया जाएगा। पहले इसका जो आयोजन है वो इंडिया के अंदर किया जाना था, लेकिन अब इसको कैंसिल कर दिया गया। इंडिया को 2023 का जो जी ट्वेंटी समिट है वो होगा और अभी जो है Indonesia के अंदर 2022 का जो समिट है वो आयोजन किया जाएगा। इसी के साथ साथ यदि बात करते हैं जो 2018 का एशियन गेम था उसका आयोजन भी यहाँ पर किया गया था। और ये वाला जो क्वेश्चन आपका एनटीपीसी के एग्ज़ाम के अंदर एक शिफ्ट के अंदर पूछा गया था कि जो 2018 का एशियन गेम्स हुआ था वो किस कंट्री के अंदर आयोजन किया गया था। फिर अपनी बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन के बारे में। किस राज्य ने अभी हाल ही में जो नॉलेज इकोनॉमी मिशन है वो स्टार्ट किया है? सो इसका राइट आंसर होगा Kerala राज्य के द्वारा बेसिकली स्टार्ट किया गया। और Kerala के जो मुख्यमंत्री अभी बने हैं पिनराई विजयन जी, उनके द्वारा ये घोषणा की गई है कि जो भी बेरोजगार व्यक्ति है और उनके पास जो नॉलेज है उसी को आगे बढ़ाने के लिए और उससे जो है जो गवर्नमेंट है उसको प्रॉफिट होगा, कुछ एम्प्लॉयमेंट पर्सन्स मिलेंगे, उसी के लिए पर्टिकुलर ये जो मिशन है वो स्टार्ट किया गया है। फिर बात करते हैं उत्तराखंड के बारे में। सो उत्तराखंड के मुख्यमंत्री तीर्थ रावत जी के द्वारा अभी हाल ही में जो कोविड नाइन्टीन की वजह से बच्चे अनाथ हुए हैं उन सभी के लिए वात्सल्य योजना स्टार्ट की है। गुजरात की बात करते हैं तो यहाँ पर विश्वामित्र नाम की एक रिवर है जिसको भी एनजीटी की नोड के अंदर शामिल किया गया। और बिहार स्टेट की बात करते हैं तो नीति आयोग के द्वारा सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल की एक इंडेक्स जारी किया गया था जिसके अंदर टॉप पे जो है वो Kerala रहा था और जो सबसे निचली पोजीशन थी उसके अंदर बिहार इसके अंदर रहा था। फिर अपने बात करते हैं Kerala राज्य के बारे में। सो ये वाला पोर्शन जो आपको दिखाया गया है Kerala का शो किया गया है। इसके साथ भारत के विभिन्न राज्य जैसे कि Kerala हुआ और तमिलनाडु हुआ, इन दोनों राज्यों की जो बाउंड्री है इसके साथ टच होती है। इसी के साथ साथ जो एक हमारा पौंडीचेरी यूनियन टेरिटरी है उसका एक डिस्ट्रिक्ट जो माही डिस्ट्रिक्ट है उसकी बाउंड्री भी इसके साथ टच होती है। और यदि अपने बात करते हैं पुडुचेरी के बारे में, तो इसके जो टोटल फोर स्टेट्स है जो कि माने जाते हैं। फिर बात करते हैं यहाँ की जो राजधानी है तिरुवनंतपुरम के नाम से है। यहाँ के जो मुख्यमंत्री है पिनराई विजयन, जो कि अभी कंटिन्यूस सेकंड टाइम यहाँ पर बने हैं और ये Kerala के पहले ऐसे व्यक्ति बने हैं जो कि कंटिन्यूसली सेकंड टाइम यहाँ के मुख्यमंत्री बन रहे हैं। राज्यपाल की बात करते हैं तो आरिफ मोहम्मद खान जी बने हुए हैं। इस राज्य का जो निर्माण हुआ था 1956 के अंदर हुआ था और यहाँ का काफ़ी फेमस जो फेस्टिवल माना जाता है उसको ओणम कहा जाता है। फिर आप लोग मुझे कमेंट्स के अंदर बताएंगे कि ये जो ओणम है बेसिकली कब मनाया जाता है और किन की याद के अंदर मनाया जाता है। जो भी पर्सन मुझे इसका आंसर कमेंट्स में बताएगा उसका नाम विद फोटो नेक्स्ट वीडियो के अंदर अपने इसी चैनल पर पब्लिश भी किया जाएगा। फिर अपने बात करते हैं यहाँ की जो डांसेज है, कथकली हुआ, मोहिनीअट्टम हुआ, कोडिकुलम कोडिकुट्टम जो डांस है काफ़ी फेमस है और एग्जाम में पूछे भी जाते हैं और ये रिपीटेड क्वेश्चन के फॉर्म में रहता है। फिर बात करते हैं यहाँ के जो राष्ट्रीय पार्क है, नेशनल पार्क जिनको अपने कहते हैं, एराविकुलम हुआ, साइलेंट वैली हुआ, मेथिकेतन हुआ, पमादुमम शोला नेशनल पार्क जो है यहाँ पर प्रेजेंट है। अब अपने बात करते हैं यहाँ की जो विधानसभा की थी एक सौ वन हंड्रेड फोर्टी वन सीट्स, लोकसभा की ट्वेंटी और राज्यसभा की नाइन सीट जो है यहाँ पर प्रेजेंट है। अब यदि अपने बात करते हैं Kerala राज्य के बारे में और यहाँ की करंट न्यूज़ के बारे में जिसकी वजह से ये चर्चा में रहा था, सो उस पहला जो पॉइंट अपने बात करते हैं, सो नीति आयोग के द्वारा जो एसडीजी इंडेक्स जारी किया गया था उसके अंदर टॉप जो किया था वो Kerala ने किया था। फिर बात करते हैं भारत की सबसे कम उम्र की जो महापौर बनी है वो आर्य राजेंद्रन बनी है। फिर बात करते हैं जो सार्वजनिक या फिर अपने बात करते हैं पब्लिक इंडेक्स जो जारी किया गया था उसके अंदर टॉप पे Kerala रहा था। और एमएसपी को लागू करने वाला सब्जियों में वेजिटेबल में लागू करने वाला पहला राज्य भी ये बना था। और यहाँ की बात करते हैं तो ड्रीम Kerala प्रोजेक्ट यहाँ पर स्टार्ट किया गया। इसी तरह से पाटा ग्रैंड जो पार्क अवार्ड है वो इसको दिया गया। मेडिकल जो इक्विपमेंट पार्क है वो भी यहीं पर स्टैब्लिश किया जाएगा। फिर इसी तरह से यदि अपने बात करते हैं तो डिजिटल साक्षरता अभियान यहाँ पर स्टार्ट किया गया था। के फोन प्रोजेक्ट यहाँ पर स्टार्ट किया गया। Kerala में भारत की पहली सुपर फैब लैब का उद्घाटन किया गया और एन टी सी ई ए को प्रस्ताव को पास करने वाला पहला राज्य भी यही बना था। और डिजिट अपने बात करते हैं आर श्रीलेखा नाम की पहली महिला डीजीपी यहाँ पर बनी है। फिर अपने बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन के बारे में। Azerbaijan Grand Prix F one race जो है अभी हाल ही में किसके द्वारा जीती गई? सो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन बी Sergio Perez के द्वारा बेसिकली ये रेस जीती गई है। ये जो Sergio Perez है रेड बुल जो है उसके ड्राइवर हैं और ये जो कहने अपने बात करते हैं मैक्सिको के रहने वाले पर्सन हैं। अब यदि अपने बात करते हैं इसी रेस के अंदर सेकंड पोजीशन पे जो है सेबेस्टियन वेटल रहे थे और थर्ड पोजीशन पे पियरी गैसली इसके अंदर रहे थे। अब यदि अपने बात करते हैं मैक्स वेस्टैपन की, सो ये भी रेड बुल के ड्राइवर हैं। ये जो है इस रेस के अंदर कोई भी पोजीशन पे नहीं रहे हैं। फिर यदि अपने बात करते हैं, आप लोगों को यदि ये वीडियो पसंद आ रहा हो तो आप इसे लाइक कीजिएगा और अपने दोस्तों के साथ इसको आप शेयर भी ज़रूर कीजिएगा। जो भी पर्सन इस चैनल को फर्स्ट टाइम देख रहे हैं, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और पास में जो बेल आइकन दिया उसको भी आप प्रेस कीजिएगा। फिर अपने बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन के बारे में, और सॉरी बात करें अपनी आज तक जितनी भी ग्रैंड प्रिक्स हुई है उन सभी के बारे में। सो, सबसे पहले बात करते हैं इस वर्ष की पहली जो रेस हुई थी वो बहरीन ग्रैंड प्रिक्स मानी जाती है, जिसको लुइस हैमिल्टन के द्वारा जीता गया। सेकंड जो है मैक्स वेस्टैपन के द्वारा जीती गई, जिसको एमिलिया रोमाग्ना रेस के नाम से जाना जाता है। थर्ड जो हुई थी वो पुर्तगाली ग्रैंड प्रिक्स हुई थी, लुइस हैमिल्टन के द्वारा जीता गया। फिर अपने बात करते हैं फोर्थ जो हुई स्पेनिश ग्रैंड प्रिक्स हुई थी, जिसको लुइस हैमिल्टन के द्वारा जीता गया। फिर मोनाको ग्रैंड प्रिक्स जो कि मैक्स वेस्टैपन के द्वारा जीती गई थी। फिर बात करते हैं अजरबैजान की। सो अज़रबैजान ग्रैंड प्रिक्स जो है वो Sergio Perez के द्वारा जीती गई, जो कि रेड बुल के ड्राइवर और अपने मैक्सिको के रहने वाले पर्सन हैं। फिर बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन के बारे में। अभी हाल ही में 2021 नेचर टीटीएल फोटोग्राफी अवार्ड जो है हाल ही में किसने जीता है? सो इसका राइट आंसर होगा भारत के रहने वाले Thomas vijayan के द्वारा बेसिकली ये जो अवार्ड है वो जीता गया है। अब यदि अपने बात करते हैं इनके द्वारा ये जो फोटो खींची गई है इसको इन्होंने जो नाम दिया था the world is going upside down नाम से ये जो फोटो है वो पब्लिश की गई थी। और ये जो अवार्ड है बेसिकली वर्चुअली प्रोवाइड करवाया जाता है कनाडा के द्वारा। और इसके अंदर इस बार जो है टोटल 8000 जो है एंट्रीज वो आई थी। इन 8000 एंट्री के अंदर से ही Thomas vijayan की इस एंट्री को चुना गया और उनको विनर घोषित किया। इसी के साथ साथ इन्होंने वहाँ पर 1.5 लाख रुपीज़ का जो ये अवार्ड है वो भी जीता। फिर अपने बात करते हैं जो बाकी के ऑप्शंस हैं उनके बारे में, जैसे कि ऐश्वर्या श्रीधर की बात करते हैं तो भारत की रहने वाली ये एक लड़की है जिनको wild photographer of the year award से सम्मानित किया गया, जो कि पहली भारतीय ये महिला बनी है। फिर बात करते हैं जेनी गुडबेल के बारे में। सो ये ब्रिटेन की रहने वाली एक प्राकृतिक विद है, नेचुरलिस्ट है और इनको जो है अभी टेम्पल्टन प्राइज 2021 से सम्मानित किया गया। फिर बात करते हैं डेविड डियोप के बारे में। ये कहाँ के रहने वाले हैं? फ्रांस के। और ये फ्रेंच पहले ऐसे फ्रेंच नॉवेलिस्ट या अब या ऑथर बने हैं जिनको international Man Booker prize award से सम्मानित किया गया है। सो आप लोग मुझे यहाँ पर इस क्वेश्चन का आंसर कमेंट्स में बताएंगे, इनकी इनके द्वारा जो उपन्यास लिखा गया है नॉवेल, उसका नाम क्या है, जो कि मोस्ट इम्पॉर्टेंट नाम रहेगा और आपको आगे आने वाले जो भी एग्जाम्स होंगे वहाँ पर देखने को ज़रूर मिलेगा। फिर अपने बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन के बारे में।
हर साल सात जून को कौन सा दिवस है वो मनाया जाता है। सो अपनी बात करते हैं इस दिन जो particular world food safety day मनाया जाता है और ये जो डे है पर्टिकुलर डब्ल्यू एच ओ के सहयोग से जो वर्ल्ड फूड प्रोग्राम है, ऑर्गेनाइजेशन है, वर्ल्ड फूड ऑर्गेनाइजेशन, उसके द्वारा बनाया जाता है। फिर यदि अपनी बात करते हैं जो बाकी के ऑप्शंस दिए गए हैं उनके बारे में, जैसे कि वर्ल्ड एनवायरनमेंट डे की बात करते हैं तो फिफ्थ जून को ये मनाया गया था और ये भी क्वेश्चन आपका इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है जो कि एग्जाम में आपने को देखने को ज़रूर मिलेगा और इसकी जो थीम है वो आपको ज़रूर देखने को मिल सकती है। या तो ये पूछा जाएगा कि फिफ्थ जून को कौन सा दिवस मनाया जाता है या फिर 2021 को फिफ्थ जून को मनाए जाने वाला जो दिवस है उसकी थीम क्या रखी गई थी। इस तरह से क्वेश्चन आपसे पूछा जा सकता है। फिर अपने बात करते हैं इंटरनेशनल सेक्स वर्कर डे जो कि आपका सेकेंड जून को मनाया गया और वर्ल्ड मिल्क डे की यदि अपने बात करते हैं जो कि आपका फर्स्ट जून को मनाया गया था। फिर बात करते हैं अपने जो वर्ल्ड अपने बात करते हैं world food safety day के से रिलेटेड जो भी अपने ऑर्गेनाइजेशन है जैसे कि एफ ए ओ के बारे में अपने बात करते हैं और अपने जो डब्ल्यू एफ पी ओ है वर्ल्ड फूड प्रोग्राम उसके बारे में अपने कुछ बातें कर लेते हैं। सो, सबसे पहले बात करते हैं food and agriculture organisation F A O जिसकी स्थापना जो कहते हैं कि 1945 के अंदर हुई थी और 2025 के अंदर इसकी 75वीं जो एनिवर्सरी मनाई गई थी। इसके जो डायरेक्टर जनरल बने हुए हैं क्यू डोंगयू बने हुए हैं और इसका जो हेडक्वार्टर है वो रोम इटली के अंदर प्रेजेंट है। एफ ए के अंडर में ही एफ जो वर्ल्ड फूड प्रोग्राम जो है वो बेसिकली आता है और इसको 2020 के नोबेल पीस प्राइज से भी सम्मानित किया गया था। इसी तरह से जो एफ ए ओ के अंतर्गत आने वाले वर्ल्ड फूड प्राइज 2021 भी जो है भारतीय मूल की शकुंतला हरक सिंह को प्रोवाइड करवाया गया और जो है international king Bhumibol world soil day award जो है वो कि एक्चुअली प्रोवाइड तो ये करवाया जाता है एफ ए ओ की तरफ से, लेकिन इसका जो भी खर्चा होता है वो वहन किया जाता है जो थाईलैंड के राजा हैं उनके द्वारा। सो ये जो अवार्ड भी प्रोवाइड करवाया गया वो इंडिया की जो आई सी ए आर है उनको ये प्रोवाइड करवाया गया था। फिर अपने बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन के बारे में। एचएसबीसी इंडिया कॉरपोरेशन के सीईओ के रूप में भी हाल ही में किसे नियुक्त किया गया है? सो इसका राइट आंसर होगा Hitendra Dave को बेसिकली इसके लिए सिलेक्ट किया गया है। एचएसबीसी इंडिया की बात करते हैं तो इसका जो हेडक्वार्टर है वो मुंबई के अंदर प्रेजेंट है। फिर यदि अपने बात करते हैं एचएसबीसी के फुल फॉर्म की, सो इसका जो फुल फॉर्म रहता है Hong Kong Shanghai Corp जो कॉरपोरेशन होता है, बेसिकली इसका नाम रखा गया है। अब यदि अपनी बात करते हैं, जैसे कि एक बार दोबारा अपने बात करते हैं एचएसबीसी के फुल फॉर्म की, Hong Kong and Shanghai banking corporation जो है बेसिकली इसका फुल फॉर्म रहता है। फिर यदि अपने बात करते हैं जो बाकी के ऑप्शंस दिए गए हैं उनके बारे में, जैसे कि टी रविशंकर की बात करते हैं तो ये जो आरबीआई के चार जो गवर्नर होते हैं उनके अंदर एक गवर्नर की भी नियुक्ति की गई है। फिर बात करते हैं अमिताभ चौधरी की, सो एक्सिस बैंक के दोबारा से ये जो है वहाँ पर एमडी नियुक्त किए गए। प्रदीप चंद्रन नायरन की अपनी यदि बात करते हैं तो असम राइफल्स जो कि भारत की सबसे पुरानी सशस्त्र सेना बल मानी जाती है, उनके ये अभी जो है डीजी नियुक्त किए गए हैं। फिर बात करते हैं यदि नेक्स्ट क्वेश्चन के बारे में, Hockey5s विश्व कप 2024 की मेज़बानी जो है वो किस कंट्री के द्वारा की जाएगी? सो, इसका राइट आंसर होगा Oman कंट्री के द्वारा बेसिकली इसका आयोजन जो है किया जाएगा। अब बात करते हैं ये जो आयोजन किया जाना है इसके तहत बेसिकली बिड लगाई गई थी जिसके अंदर इंडिया, पाकिस्तान और सिंगापुर ने पार्टिसिपेट किया था, लेकिन इन सभी को हराते हुए Oman ने ये बिड जीती और अभी Oman के जो कैपिटल है मस्कट, वहीं पर इसका आयोजन किया जाएगा। अब अपने बात करते हैं Hockey5s के बारे में। सो Hockey5s बेसिकली एक ग्रुप का नाम रखा गया है जिसके अंदर जो है सिक्सटीन टीम्स जो है वो पार्टिसिपेट करेगी। इसका मुख्य उद्देश्य यही है कि पूरे वर्ल्ड के अंदर हॉकी को किस तरह से आगे प्रमोट किया जा सके, उसी के लिए ये एक नया जो ग्रुप है कि खेल के लिए बनाया गया है। फिर यदि अपने बात करते हैं जो बाकी के ऑप्शंस दिए गए हैं उनके बारे में, जैसे कि इंडिया की बात करते हैं तो इंडिया जो अभी एफआईएच के द्वारा एक रैंकिंग लिस्ट जारी की गई थी जिसके अंदर इंडिया मेंस कैटेगरी के अंदर फोर्थ पोजीशन पे बना हुआ था। और यदि अपने बात करते हैं बेल्जियम की, सो इसने इसके अंदर टॉप रैंक हासिल की थी। सो ये था आज का कंप्लीट वीडियो। यदि आप लोगों को पसंद आया हो तो प्लीज़ आप इसे लाइक कीजिएगा और अपने दोस्तों के साथ इसको शेयर भी आप ज़रूर कीजिएगा। जो भी पर्सन इस चैनल को फर्स्ट टाइम देख रहे हैं, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, पास में जो बेल आइकन दिया उसको भी आप प्रेस कीजिएगा। अब अपने बात करते हैं लास्ट वीडियो के रिवीजन के बारे में। सो, किस देश ने अभी हाल ही में एफ वाई फोर बी उपग्रह लॉन्च किया? सो, चाइना के द्वारा ये लॉन्च किया गया है। विश्वामित्र नदी परियोजना जो है नेशनल एनजीटी की मंजूरी अभी मिली जो कि गुजरात राज्य के अंदर प्रेजेंट है। अब अपने बात करते हैं ईरान का सबसे बड़ा जो नेवी यार्ड था या जो जहाज़ था जिसका नाम द खर्ग था, उसके अंदर आग लगने की वजह से वो पूरा का पूरा नौसैनिक जहाज जो है वो डूब गया डूब गया। फिर बात करते हैं अंतर्राष्ट्रीय मैन बुकर पुरस्कार 2021 जो है अभी हाल ही में फ्रेंच उपन्यासकार डेविड डियोप को बेसिकली ये प्रोवाइड करवाया गया। पाँच जून को जो है हर साल वर्ल्ड एनवायरनमेंट डे मनाया जाता है। असम राइफल्स के डायरेक्टर के रूप में जो है वो प्रदीप चंद्रन नायर को सिलेक्ट किया गया और आईआईटी मद्रास के द्वारा अभी हाल ही में पहला अपने एशिया का अंतर्राष्ट्रीय स्मृति अध्ययन कार्यशाला जो वर्कशॉप है उसका आयोजन किया गया। इसी के साथ साथ पूरे वर्ल्ड के अंदर सेकंड और भारत के अंदर फर्स्ट आईसीआईसीआई बैंक ऐसा बना है जो कि स्विफ्ट जीपीआई इंस्टेंट की सुविधा प्रदान कर रहा है। फिर बात करते हैं अपने आज के जो भी क्वेश्चंस हैं उन सभी के आंसर आप लोगों को यहाँ पर शो किए गए हैं। फोटो ऑफ द कैंडिडेट की जगह यदि आप अपना फोटो यहाँ पर देखना चाहते हैं तो आज जो भी क्वेश्चन आपसे पूछे गए हैं उसका आंसर मुझे कमेंट्स में ज़रूर बताइए, और यदि आप लोग मुझे इसका आंसर कमेंट्स में देते हैं तो आपका फ़ोटो यहाँ पर नेक्स्ट वीडियो के अंदर विद नेम पब्लिश किया जाएगा। At the last, thanks for watching, thank you, thank you so much.